आज हम लोग नया चक्तर पढ़ेंगे कॉम्यूकेशन और ट्रांसपोर्ट। जाने के लिएूसर की जिसे हम यूस सीक्राइख सकतील है। इस काउली के लिए तर्की एपी बर्डे आपके अगर कजन तर्की में रहते हैं तो आप हैपी बर्डे के लिए आप उनको उनके पड़ी को कैसे विस्क करेंगे किस कॉम्निकेशन का यूज करेंगे यह आपको राइट करना वह आपको नहीं हुँ ए में हम ए में विश्यो का जरी करती है अपने दोस्को आप पार्टी में बुलाइएगा तो आप किस का यूज किजिएगा किस कॉम्निकेशन का टैलिफोन टैलिफोन सी है तेल यूर ग्रैंड मदर इन दिफ्रेंट सिटी एबाट यूर बर्डे पार्टी आप अपने ग्रैंड मदर को जो आपसे दूसरे सहर में रहती है और अपने बड़ी के वारे बताना है पाइगा लेटर के लिवना लेकश लेकशन के लिएगा लेटर लेक्टर लेकशन का नेंगर या फास सब्सक्राइब निकल यह वाग देंगा है सभी को क्या से बताएंगे टेलीवीजन की दुरू है ना या फिर न्यूस्पेपर की दुरू टेलीवीजन यह में है सेंड यूर अप्लिकेशन फॉर अ कम्पेटिशन विच्ट क्लोजेश तुडे आपको एक अप्लिकेशन के लिए आपको एक लिए कीजिएगा इसी जो आपको नियुक्ति के लिए तो लेटर यहां पर भी लिए लिए लेटर के लिए तो यह आपका पेज नंबर 71 का था ठीक है अब चाप्टर में स्टार्ट करें हूं कॉम्निकेशन जब हम किसी मैसेज को इंफॉर्मेशन को किसी के पास भेजते हैं या फिर रिसीव करते हैं तो इस आइडिया को या इस नियुज को कॉम्निकेशन बोलते हैं मैंने प्रेंद लिए अणिवर नी में पिप्ल पॉल फुल को यह नगव हो सकता है और जानल लोगों के बीच में पीच में हो सकता है there are many ways to communicate with each other across the world communication का वाचित का तरीका है वो पूरे वर्ल में एक दूसरे के साथ अलग अलग तरीकों से होता है और लोग पीजल का उदर का यूज करते थे अपनी मैसेज को एक जगा से दूसरे जगा भेजने के लिए लेटर को क्या किया जा था पहले पीजल के पैर पेरों में बांदी आ जा जा था और उसे वो लेटर एक सहर से तूसरे सहर में एक सहर से ताउसरे सिटीज में पीजन की दौरा भीजा जा जाता था कि अब यहां पर के आटकी हांटे लेटर्स का सिर्थ ранее जो हम जला सब्सांद endeavors का सब्सक्रान की फिर साथे आप को हमारे रहर किया से परपाने अब ठाल कंड़ा ऑप आपको पंडाने है तो यह आपकी प्रिया वाहत में सबसे पहले हम लेटर को कहां डालते हैं सबसे पहले में पर एक सिंवल बना करके समझा नहीं हूं आप लोगों को हम यहां पर लेटर को कहां पोस्ट लेटर बॉक्स बेना यह हमारा लेटर बॉक्स चीज़िए सबसे पहले हम लेटर को लेटर बॉक्स ले डालते हैं और यह लेटर हमारा पिर कहां जाता है पोस्ट पहना करके सी कालता है और पोस्ट आफिस में विखाता है ना पोस्ट आफिसे में ठीक है और पोस्ट आफिससे लेटर निकल करके कहा जाता है ट्रांसपोर्ट की द्वारा, ठीक है किए ठांसपोर्ट से जैसे यह को के हमारे लेकर एरो प्लेन की थूरू है ना एरो प्लेन की थूरू बहान की थूरू या फिर बस की थूरू है ना यह लेकर जाता है कहाँ पर दूसरे पोस्ट आपिस में ना दूसरे पोस्ट आपिस में दूसरे पोस्ट आपिस में जो क्या है और जहां पर जहां हम लेटर को भीजे है वह उस पोस्ट वाफिस से जहां का हमने एड्रिस दाना है वहाँ से उसको अलग किया लाता है करता है तो हम लेकर को लेटर बॉक्स में चालते हैं फिल यह लेटर पोस्ट ऑबिस में दालते हैं राखसी यह एरोप्रेन आया बस वी टासपूट के तुन यह बॉस्ट ऑुश्ट पर जाता है जिस अट्रेस में चाहना है अलग अलग city में जाता है वहां से इसको अलग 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 तिस्विये करके address में postmanly through इसको through postmanly through यह घरों में धे जा जाता है जिनका जो address होता है उस address के जो यह घरों में जाता है after we drop letters into a post box a postman collect them and takes them to the post office यहां पे letter box में जा हुआ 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 है इस लेटर को अलग अलग किया जाता है और जहां उसको भीजना बीजना इस address में भीजना है वह एवज पर आपन बस या कपकी भी आप्रांस्पूर्ट की गुरू भीज दिया जाता है इस दूसरे post office में जहां जहां का वह address रहता है इस city का उस city में उस city के post office में देलिवर घर दिया जाता है और उस post office से वहां की post office से as the letter reach the post office in the other city or town they are again sorted फिर जब दूसरे सहर में यह letter जाता है वहां पे फिर उसको sorted किया जाता है लग किया जाता है address के अनुसार बटू to address फिर उसको postman क्या कुछता है the postman delivers these letters to the address written of them उस लेटर पे जहां का address लिया जाता है postman उस address के उसार घरों तक पहुचा देते हैं तो यह आप समझ गया है letter का letter हमारे तक पहुच पहुच पे का क्या process है ठीक है तो यह हमारा process है जो letter letter box से लिकलता है post office में जाता है post office से लिकल करके post office में ट्रांसकोर्ट के थुरू other से लिदूसरे सब्सक्राइब के post office में जाता है वहां से address को साटिट करके हमारे भरुच पहुच जाता है तो यह communication communication है यह letter जो है यह भी communication का तरीका है telephone a telephone enable us to talk to someone who lives far away from us telephone वो तरीका है जो कि हम दूर दूर की लोगों से बात कर सकते हैं nowadays we also a cellular mobile phone which can be used even while we are travelling लेकिन अब के समय में आज mobile phone हो गया है जिसे हम traveling में भी एक जगा से दुसरे जगा साथ में ले जा सकते हैं the first cellular phone was invented by Dr. Martin Cooper in 1973 सबसे पहले mobile cellular phone का इसका Dr. Martin की दुआरा हुआ था जो 1973 में किया गया था the phone was known as the Motorola Dynar TSC 800X phone का नाम phone का यह रखा गया था Motorola Dynar TSC 800X fax machine a fax machine sends and receives printed message within a few seconds fax machine वो machine है जहां से हम message को receive print करके receive कर सकते हैं कुछी सेकेंडों पे every fax machine has a specific number हर एक fax machine का प्रतिक fax machine का अपना एक number होता है the printed message is inserted into a sender's machine and the number of the receiver is dialed printed message को sender जहां हमको भेजना है उनकी machine में भेजते आया रहता है और number को dial किया रहता है the receiver's machine prints a copy of the original message within a few seconds receiver's machine के द्वारा message को print कर लिया रहता है original message में कुछी सेकेंडों में mass communication mass communication is बड़े इसमें communication ठीक है mass communication means to convey a message to many people at a time mass communication means कि एक ही समय में जब बहुत सारे लोगों को बहुत सारे लोगों को एक ही समय में message को पहुंचाया आता है जैसे newspaper, magazine, radio and tv are used for mass communication mass communication के लिए newspaper, magazine, radio and tv का यूज किया रहता है mass communication के लिए हम जैसे newspaper हमारे घुरों में newspaper आता है ना तो newspaper में हम एक ही बार में बहुत सारे लोग पूरे country के लोग भी एक साथ एक ही news को एक बार में पढ़ने जान लेते हैं उसी तरह से magazine, magazine एक magazine को बहुत सारे लोग पढ़ते हैं रेडियो, रेडियो में कोई भी program आता है तो हम एक बार में बहुत सारे लोग उसको सुनते हैं और tv पे अगर कोई program आता है या कोई news हमें मिलता है या फिर weather के बारे में तो ये एक बार में बहुत सारे लोग सुन सकते हैं, देख सकते हैं, तो इस तरह के communication को mass communication बोलते हैं, इस signals are picked up by radio sets, people can listen to the news, music program, audio plays, debates and discussion on the radio, important information and alert can also be transmitted over the radio, तो रेडियो और टीवी, रेडियो और टीवी के जरिए, तीवी से हम एक बार में newspaper, music और बहुत तरह की news को के बारे में हम जा सकते हैं, the television is perhaps the most popular means of communication, television भी जो है, वो most popular means of communication है, many different programs are available on TV, such as news, cartoons, informative, documentaries, live, telecast and entertainment programs, TV पे हम क्या क्या देखते हैं, news देखते हैं, cartoon देखते हैं, information देखते हैं, तो और ये एक पार में, ये प्रोग्राम टेली कास्ट करता है, जिसे बहुत सारे लोग देखते हैं, satellite are used to send and receive message from the different parts of the world, satellite का use है, message को receive करने के लिए, और सेट करने के लिए, world के अलग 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 पार्स में, अलग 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 जगों में, many countries have sent satellite into space for this purpose, और बहाँ सारे देख जो है, वो satellite की थुरू message को send करते हैं, satellite into space पे, internet, the internet is one of the latest means of communication, internet जो है, वो latest means of communication है, we can send and receive message and mails to the internet, हम लोग message को mail कर सकते हैं, और receive कर सकते हैं, send कर सकते हैं, और receive कर सकते हैं, internet के through, we can also use it to find and exchange information on many different subjects, अलग अलग subjects में, अलग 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 बिसे बेर हम उस message को change भी, exchange भी कर सकते हैं, to use the internet, we need a computer, और mobile device and internal, internet connection, हम internet का use, internet का use करने के लिए, हमें computer की जोथ होती है, mobile device, mobile की जोथ होती है, और internet connection की जोथ होती है, तो आप अभी हम लोग क्या करते हैं, जोसे आप लोग अभी online class भी कर रहे हैं, तो ये internet, online class भी internet की जोथ होती है, तो internet का, internet को हम message को receive करने के लिए, sell करने के लिए भी use करते हैं, नेक्स्ट आपको पढ़ना है, transportation, नेक्स्ट पढ़ना है आपको transportation, transportation, transportation is the movement of people and goods from one place to another, transportation के दुआरा, जासे हम मैं बताई आप लोगों transportation क्या होता है, जब हम एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, या फिर हम अपने समानों को एक जगह से दूसरे जगह भेजते हैं, जिस use करते हैं, उसको transportation बोलते हैं, early human did not have any means of transport, पहले के समय में, early आदिमानों जो थे, पहले के समय में जो लोग थे, उस समय means of transportation नहीं थाया, यादयाक के सादर नहीं थे, उनको जग एक जगह से दूसरे जगह जाना होता था, तो वो पैदल चल करके जाते थे, लेटर, when humans started domesticating animals, they used animals such as oxen and horses to carry happy moors, फिर, humans भेदी रे, जानवरों को पालना सुरू किये, और फिर, animal जैसे, बैर और घोरों का, यूज गंडे लगें लोग समान को ले जाले के, है बिस समान को ले जाले के, एक जगह से दूसरे जगह, they also learn to build moors, moors to transport themselves and their moors from one place to another by river, फिर वो, उसके और फिर लोग बोर्स को बनाये, नाव को बनाये, जिस्से भी वो समान को एक जगह से दूसरे जगह नदियों की बारा पहुचाने जाले जाले, नदबार एक वीदा जिसे कुस्टे दरी तर, thereafter, once the wheel was invented, wheel transport made it possible for humans to travel greater distance and transport heavier loads than before, फिर उसके बार, once फिर पही काव इसकाल किया गया जिस्से समान को पहुचाना एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट को है भी बहारी चीजियों को भेजना समानों को भेजना असान हो गया, today we travel from one place to another using air, land and water transport, आज की समय में हम लोग एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, land transport का यूज करते हैं, air transport का यूज करते हैं, water transport का यूज करते हैं, fuels, modern vehicles, fuels बिस के जगह है, modern vehicles need fuel in order to move petrol, diesel, coal, compress, natural gas and electricity, our examples of fuels we use to make our vehicles run, हम अपने vehicles को चलाने थे हैं, अपने जैसे की motor cycle है, गार है, bus है, train है, air plane है, तो इन सबों को चलाने के लिए, fuels की जोड होती है, तो वो fuel के होदा है, जासे petrol, diesel, coal, compressed natural gas और electricity, इन सभी fuels का हम यूज करते हैं, तो जासे आप गारी का यूज करते हैं, किसी भी train line transport का, water transport का, air transport का, तो यह सबी कैसे चलते हैं, fuel से, और वो fuel होता है, petrol, diesel, coal, compressed natural gas, तो यह chapter आपका, यह पूरा chapter complete हो गया, मैं इसको परहा दिया, आपको communication and transport, आपको इस chapter को read करना है, और इसका जो exercise है, मैं next class में आपको करवाँगी, आप इस chapter को read किजेगा, आपका प्लास में आप फिनिस्टारियू, have a nice day, thank you.